हेलो दोस्तों, तो वीर कुंवर सिंह यूनिवर्सिटी का पार्ट टू का एग्जामिनेशन फॉर्म फिल होना शुरू हो गया है। तो आज के वीडियो में हम देखेंगे कि आप घर बैठे ही अपना एग्जामिनेशन फॉर्म कैसे फिल कर सकते हैं। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। वीडियो में अगर आप लोग नए हैं तो वीडियो को लाइक कीजिए और चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। तो एग्जामिनेशन फॉर्म फिल करने के लिए आपको सबसे पहले गूगल में टाइप करना है V K S U. V K S U type करके जैसे ही सर्च कीजिएगा तो आप लोग के सामने कुछ इस प्रकार का इंटरफेस खुल जाएगा। तो जो सबसे ऊपर वाला लिंक है इसका ऑफिशियल वेबसाइट, आपको सबसे पहले इसको ओपन कर लेना है। ओपन करने के बाद आप लोग के सामने कुछ इस प्रकार का इंटरफेस खुल जाएगा। स्क्रॉल डाउन करके जैसे ही नीचे की ओर आइएगा तो यहाँ पे आप लोग को एक ऑप्शन मिलेगा V K S U exam portal. तो आपको सिंपली इस वाले ऑप्शन पे ओपन कर देना है। इसको ओपन करने के बाद आप लोग के सामने कुछ इस प्रकार का इंटरफेस खुलेगा। तो यहाँ पे आप लोग को साफ साफ दिखाया गया है कि इसका लास्ट डेट बीस दो दो हज़ार तेईस है। इसका डेट बढ़ाया घटाया जा सकता है, लेकिन फिलहाल अभी यही डेट शो हो रहा है, तो इसका लास्ट डेट दे दिया गया है। अब एग्जामिनेशन फॉर्म फिल करने के लिए आपको सिंपली यहाँ पे पहले क्लिक करना है। परीक्षा फॉर्म भरने के लिए यहाँ पे क्लिक करना है आपको। क्लिक करने के बाद आप लोग के सामने कुछ इस प्रकार का इंटरफेस खुलेगा। तो आपको सबसे पहले ऊपर में अपना रजिस्ट्रेशन नंबर डालना है। रजिस्ट्रेशन नंबर डालने के बाद नीचे में अपना डेट ऑफ बर्थ और एक मोबाइल नंबर डालना है और उसके बाद सेंड ओटीपी पे क्लिक करना है। से मोबाइल नंबर पे एक ओटीपी जाएगा तो ओटीपी डाल के वेरीफाई पे क्लिक कीजिएगा। वेरीफाई पे क्लिक करने के बाद आप लोग के सामने कुछ इस प्रकार का इंटरफेस आएगा। स्क्रीन पे जिस फॉन्ट में दिख रहा है आपको उसी फॉन्ट में पासवर्ड क्रिएट करना होगा। पासवर्ड क्रिएट करने के बाद यहाँ पे आप वो पासवर्ड डालिएगा, उसके बाद री इंटर वही पासवर्ड कीजिएगा, उसके बाद क्रिएट पासवर्ड पे क्लिक कर दीजिएगा। तो पासवर्ड डालने के बाद आपको क्रिएट पासवर्ड वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। उसके बाद आप लोग के सामने कुछ इस प्रकार का इंटरफेस आएगा। तो आपको simply click here to login पे क्लिक कर देना है। क्लिक here to login पे क्लिक करने के बाद आपको रिडायरेक्ट कर देगा इस पेज पे। यहाँ पे आपको आपके रजिस्ट्रेशन नंबर डालना है। रजिस्ट्रेशन नंबर डालने के बाद जो आप पासवर्ड क्रिएट किए हैं वो पासवर्ड डालना होगा। उसके बाद I am not robot पे क्लिक करने के बाद लॉगिन वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना होगा। तो लॉगिन करने के बाद आप लोग के सामने कुछ इस प्रकार का इंटरफेस मिलेगा। यहाँ पे कुछ डिटेल्स डाले गए होंगे और जो जो डिटेल्स नहीं डाले गए होंगे वो सारा डिटेल्स आपको फिल कर देना है। फिल करने के बाद आई घोषणा वाले ऑप्शन पे क्लिक करने के बाद सेव एंड नेक्स्ट वाले बटन पे क्लिक कर देना है। तो सारा डिटेल्स डालने के बाद सेव एंड नेक्स्ट वाले ऑप्शन पे आपको क्लिक कर देना है। सेव एंड नेक्स्ट करने के बाद आप लोग के सामने कुछ इस प्रकार का इंटरफेस खुलेगा। अब यहाँ पे आप लोग ध्यान से देख लीजिए, जब मैं पार्ट थ्री का बताया था तो वहाँ पे फोटो और सिग्नेचर अपलोड करने में बहुत सारे लोगों को प्रॉब्लम हो रहा था। तो यहाँ पे आप लोग ध्यान से देखिएगा ताकि आप लोग को दिक्कत ना हो।
तो फोटो और सिग्नेचर अपलोड करने के लिए अगर डायरेक्ट आप यहाँ से फोटो और सिग्नेचर अपलोड कीजिएगा तो हो सकता है फोटो और सिग्नेचर अपलोड होने में दिक्कत हो, इसलिए आपको सबसे पहले यहाँ पे आना होगा, जहाँ click here to create photo and signature वाले ऑप्शन पे पहले आपको क्लिक करना होगा। जैसे ही क्लिक कीजिएगा आप लोग के सामने एक नया टैब खुल जाएगा कुछ इस प्रकार का। यहाँ पे आपको पहले फ़ोटो बनाने के लिए आपको सबसे पहले यहाँ पे सिलेक्ट करना होगा क्रिएट फोटोग्राफ वाले ऑप्शन पे, यहाँ पे पहले चूज करना होगा। यहाँ पे क्लिक करने के बाद आप लोग के सामने एक दूसरा टैब खुलेगा। यहाँ पे अब आप उस फोटो को पहले यहाँ पे लाइएगा, तो चूज फाइल पे क्लिक करके सिंपली उस फोटो को यहाँ पे सिलेक्ट कर लेना है और जितना भी एरिया में आपको फोटो चाहिए उतना एरिया में आपको यहाँ से कम बेसी करके सिलेक्ट कर लेना है। उसके बाद यहाँ पे क्रॉप वाला एक ऑप्शन है, क्रॉप फोटो, आपको सिंपली इस वाले ऑप्शन पे पहले क्लिक करना है। जैसे ही इस वाले ऑप्शन पे क्लिक कीजिएगा तो आपका फोटो यहाँ पे आ जाएगा। तो आपको सिंपली यहाँ से डाउनलोड वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। अब इस फोटो को आपको डाउनलोड करना है। फोटो हो गया, अब उसी प्रकार यहाँ पे होम पे आइएगा और यहाँ पे क्रिएट सिग्नेचर वाले ऑप्शन पे क्लिक कर दीजिएगा। यहाँ से भी चूज फाइल पे क्लिक करके और सिग्नेचर को पहले यहाँ पे लाइएगा। यहाँ पे लाने के बाद और जितना एरिया में आपका सिग्नेचर है उतना एरिया में सेट कर लीजिएगा और उसके बाद क्रॉप सिग्नेचर पे क्लिक कीजिएगा। आपका सिग्नेचर भी क्रॉप हो जाएगा और यहाँ से आप डाउनलोड कर दीजिएगा। तो आपका फोटो और सिग्नेचर डाउनलोड हो गया। अब इसी फोटो और सिग्नेचर को आपको अपलोड करना है। अपलोड करने के लिए आपको सिंपली फिर से इस पेज पे आ जाना है। इस पेज पे आने के बाद आपको फोटो वाले को फोटो को पकड़ के यहाँ पे अपलोड कर देना है या फिर चूज फाइल पे भी क्लिक करके फ़ोटो अपलोड कर सकते हैं। तो यहाँ से देखिए बहुत ही आराम से आपका फ़ोटो अपलोड हो जाएगा। उसके बाद यहाँ से सिग्नेचर को भी अपलोड कर देना है। फ़ोटो और सिग्नेचर ऐसे करके बहुत ही आसानी से आपका फ़ोटो और सिग्नेचर अपलोड हो जाएगा। उसके बाद सेव एंड कंप्लीट पे योर प्रोफाइल पे क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद आप लोग के सामने कुछ इस प्रकार का इंटरफेस खुल जाएगा। अब यहाँ पे आपको परीक्षा के लिए आवेदन वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। जैसे ही क्लिक कीजिएगा तो आपका सारा डिटेल्स यहाँ पे खुल जाएगा। आपका सारा डिटेल्स आप मिला लीजिएगा और किस किस पेपर का आपका एग्जाम होगा वो सारा एग्जाम का भी डिटेल्स यहाँ पे खुल जाएगा और आपको कितना पेमेंट करना है वो पेमेंट का भी यहाँ पे खुल जाएगा और किसमें कितना पेमेंट लग रहा है वह सारा डिटेल्स आपको मिल जाएगा। तो ये सारा देखने के बाद आपको आई एक्सेप्ट यहाँ पे करने के बाद और प्रोसीड टू पेमेंट वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद यहाँ पे आपका डिटेल्स खुल जाएगा और कंफर्म एंड पे पे आपको क्लिक करना है। जैसे ही कीजिएगा तो आपको रीडायरेक्ट कर देगा पेमेंट वाले पेज पे। यहाँ से किसी भी मोड से आप पेमेंट कर सकते हैं। यहाँ पे सिंपली यूपीआई सेट करके और फ़ोन पे वाले ऑप्शन पे अपना यूपीआई आईडी डाल के वेरीफाई करके आप यहाँ से बहुत ही आसानी से अपना पेमेंट कर सकते हैं। तो ऐसे करके बहुत ही आसानी से घर बैठे ही अपना ऑनलाइन एप्लीकेशन फॉर्म फिल कर सकते हैं। अगर और ऑनलाइन एप्लीकेशन फॉर्म फिल करने में अभी भी कोई प्रॉब्लम हो तो स्क्रीन पे मेरे टीम का व्हाट्सअप नंबर शो हो रहा होगा। आपको सिंपली वहाँ पे व्हाट्सएप के जरिए अपना प्रॉब्लम बताना है, वहाँ पे आपका प्रॉब्लम जरूर सॉल्व कर दिया जाएगा। तो होप करते हैं आपको ये वीडियो पसंद आएगा। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए।